हेलो, मेरा नाम है Chandrahas, study smart में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे फोर क्रॉस फोर की वो Matrix Puzzle जो आपकी IBPS clerk mains में पूछी गई थी। कैसी थी ये पजल और किस क्यों इसने सबको चौंका दिया। चौंका इसलिए नहीं दिया कि बहुत कठिन कुछ पूछा गया था इस वजह से नहीं, चौंका इसलिए ज़रूर दिया क्योंकि ये जो क्वेश्चन था IBPS clerk mains में आ गया था, किसी को उम्मीद नहीं थी, इस वजह से लोग चौंके। इस पज़ल को करने में क्या बहुत ज़्यादा समय लगेगा या फिर ये जो पज़ल था जब बच्चों ने डायरेक्शंस को पढ़ा, इसके काफ़ी लंबे चौड़े डायरेक्शंस थे, तो देख करके डर लगा कि इस पज़ल को करने में कठिनाई होगी। तो हम एक्चुअली में देखते हैं कि भाई इस पज़ल में आखिर है क्या, कैसे इसे सॉल्व करना है, वो सारी चीज़ें हम समझते हैं। तो अगर मैं आपके सामने पज़ल को रखूं जो कि जिन बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था IBPS clerk mains का, उनके द्वारा जो इनपुट मिला है उसके आधार पर मैं आपके सामने इस पज़ल को लेके आया हूँ। तो कुछ ऐसा था। अब आप एकदम हूबहू कहेंगे कि वही पज़ल है तो बिल्कुल नहीं, थोड़ी बहुत चीज़ें मैंने अपने से चेंज करी हैं जो डायरेक्शन वगैरह में लिखी जाती हैं, बाकी है सब कुछ वही, कॉन्टेक्स्ट पूरा का पूरा एकदम वही है। तो देखिए इसमें आपको जो डायरेक्शन है, वो जो डायरेक्शन अगर आप उसमें कंफ्यूज हो गए कि डायरेक्शन बहुत ज़्यादा लंबा है तो पज़ल कुछ कठिन है, तो उसमें ही बस दिक्कत है और कोई दिक्कत नहीं। जैसे इस पज़ल को देखिए क्या करें कि in the given matrix rows are numbered from top to bottom one two three four, कि जो रोज हैं वो top to bottom one two three four ऐसे नंबर्ड हैं और कॉलम्स ऐसे वन टू थ्री और फोर ऐसे नंबर्ड हैं। हो सकता है आपके एग्जाम में रो और कॉलम दोनों रोमन में ही नंबर्ड हों, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, या हो सकता है कि रो को L M N O P ऐसे नाम दे दिया, उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस वो नंबर्ड थे किसी ना किसी तरीके से, बस वो आपको बताया जा रहा है। कह रहे हैं कि इसमें चार कलर्स हैं, red green blue and yellow. कह रहे हैं कि some of the colours are filled in the matrix and rest are missing. कुछ तो फिल्ड हैं और कुछ हैं मिसिंग। तो जो फिल्ड हैं वो तो अपनी जगह पे बरकरार हैं, जो मिसिंग हैं उनको आपको फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करना है तो लिखा हुआ है कि fill the matrix in such a way that no same colours are repeated in a row और कॉलम। मतलब ये कि अगर मान लीजिए रेड यहाँ पे आ गया है तो अब रेड नीचे कहीं नहीं आ सकता, ना तो रेड इधर कहीं नहीं आ सकता रो में, तो रो और कॉलम में अब रेड दोबारा नहीं आ सकता। येलो आ गया है तो येलो यहाँ नहीं आ सकता, येलो यहाँ नहीं आ सकता, एक ही बार आना है। जैसे हम सुडोकू सॉल्व करते हैं ना वैसे कि एक नंबर आपने फिल कर दिया तो उस रो और उस कॉलम में वो नंबर दोबारा नहीं रिपीट होगा। तो ऐसे इसे फिल करना है। फिर नीचे का जो पैराग्राफ है क्या बता रहा है कि इसमें जो कलर्स हैं इनको किसी ना किसी नंबर के साथ एसोसिएट किया गया है, टू थ्री फाइव सेवन ऐसे करके। और फिर आपको उसका रिजल्टेंट लिखना है। रिजल्टेंट जो रो में लिखना है लेफ्ट टू राइट और कॉलम में जो लिखना है वो टॉप टू बॉटम। तो सबसे पहला काम हमारा क्या होगा, सबसे पहला काम हमारा होगा इस कलर को फिल आउट करना। कलर को कैसे फिल आउट करेंगे? कलर को फिल करने के लिए बहुत आसान सा तरीका ये है कि आपके सामने जब ये कंडीशन है कि कोई भी कलर रिपीट नहीं हो सकता, तो आप जहाँ पे आपको कलर सबसे ज़्यादा दिए जा रहे हैं जिस रो और कॉलम में, वहाँ से आप शुरुआत कर लीजिए। जैसे मुझे पता है इस पहली रो और या दूसरे कॉलम में या फिर चौथे कॉलम में जो दो दो कलर्स हैं वो फिल हैं, तो दो ही कलर्स बाकी हैं, तो मैं उन्हीं को लेकर के चलता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए रेड है और यहाँ पे ब्लू है, तो मुझे क्या पता है कि दो कलर्स मिसिंग है, कौन कौन से, एक तो ग्रीन और एक तो येलो।
तो देखिए येलो यहाँ पे है तो मतलब ऊपर येलो नहीं आ सकता, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, ग्रीन होगा, कोई पॉसिबिलिटी नहीं है इसमें। यहाँ पे क्या हो जाएगा, येलो हो जाएगा। ये पहला रो खत्म। अब दूसरे आप कॉलम को अगर देखिए तो तीन आपके फिल हो गए हैं, एक बाकी क्या है तो वो बाकी है ब्लू, तो यहाँ पे हमने ब्लू को रख दिया, तो ब्लू भी खत्म आपका। इसी तरह अगर आप चौथे कॉलम को फिल करना चाहें तो फिल कर सकते हैं। आपको पता है ब्लू और रेड आ गया है, अब दो कलर बाकी हैं, कौन से, ग्रीन और येलो। तो देखिए येलो आ गया है तो यहाँ पे तो ये नहीं आ सकता येलो, तो यहाँ पे आप रख दीजिए ग्रीन, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका येलो, है ना, ये आ गया आपका येलो। तो ग्रीन यहाँ पे, येलो यहाँ पे। अब फिर से आपके सामने जब फिल आउट करें अपने कलर, जो जो बाकी हैं उनको आप देख लीजिए। जैसे यहाँ पे आप देखिए आपको क्या दिख रहा है, ब्लू दिख रहा है, यहाँ पे रेड दिख रहा है, दो कलर्स आपके मिसिंग है, कौन कौन से, ग्रीन और येलो। तो येलो अगर यहाँ पे ऊपर आ गया है तो यहाँ पे आप किसको रख दीजिए, ग्रीन को रख दीजिए, यहाँ पे आप रख दीजिए येलो को, है ना। इसी तरह अगर यहाँ पे देखिए येलो और ग्रीन आ चुके हैं तो दो कलर कौन से बाकी हैं, एक तो बाकी है रेड, दूसरा बाकी है ब्लू। अब रेड यहाँ पे तो आ नहीं सकता, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ब्लू, और यहाँ पे क्या आ जाएगा रेड। अब आप देखिए इस पूरे कॉलम में केवल एक ही कलर मिसिंग है, वो कौन सा कलर है, तो वो है ब्लू, तो आप ब्लू को यहाँ रख दीजिए। इसमें एक कलर मिसिंग है, कौन सा, तो वो है ग्रीन, तो आप यहाँ ग्रीन को रख दीजिए। तो आपका जो पूरा रो एंड कॉलम है वो फिल हो गया। एक बार आगे बढ़ने से पहले चेक कर लीजिए कि कहीं किसी कलर का रिपीटिशन तो नहीं हो रहा, कि रेड आपका देखिए यहाँ पे तो नहीं आ रहा, रेड आपका देखिए यहाँ तो नहीं आ रहा, ये ब्लू वाला देख लीजिए भाई, ब्लू आपका तो ऐसे नहीं हो रहा है, इधर तो नहीं आ रहा। तो ऐसे आप एक बार मिला लेंगे कि कहीं कोई रिपीट ना हो गया। कई बार गलती से हो जाता है कलर्स आपने जो भरे हैं वो रिपीट हो गए हों, तो ऐसा रिपीटिशन अगर नहीं हो रहा है तो एकदम सही है। फिर आगे देखिए क्या कह रहा है कि जो रेड, ग्रीन, ब्लू और येलो हैं इनको एसोसिएट किया गया है दो तीन पाँच सात ऐसे नंबर से। कह रहा है कि to find resultant of a row write the number from left to right and for column write the number from top to bottom. कि मतलब मुझे क्या पता है कि रेड का नंबर क्या है दो, ब्लू ग्रीन का नंबर क्या है तीन, ब्लू का नंबर क्या है पाँच, येलो का नंबर क्या है सात। तो अगर जैसे मैं इस पहली रो का अगर मेरे को रिजल्टेंट लिखना हो तो मैं कैसे लिखूंगा, लेफ्ट टू राइट। तो लेफ्ट टू राइट में सबसे पहले क्या आ रहा है रेड, तो मैं लिखूंगा टू, फिर क्या आ रहा है ग्रीन तो मैं लिखूंगा थ्री, फिर क्या आ रहा है येलो तो येलो के लिए सात, और फिर ब्लू आ रहा है तो पाँच, ऐसे। इसी तरह यहाँ पे देखिए तो ब्लू के लिए पहले मैं क्या लिखूंगा तो ये लिखूंगा मैं पाँच, येलो के लिए लिखूंगा सात, रेड के लिए दो, फिर यहाँ पे तीन। इसी तरह येलो के लिए तो पहले मैं सात लिख लूँगा, फिर पाँच लिखूंगा, फिर तीन लिखूंगा, फिर दो लिखूंगा। फिर यहाँ पे ग्रीन आ रहा है पहले तो मैं क्या लिखूंगा आपका तीन, फिर उसके बाद दो, फिर पाँच, फिर सात, ऐसे। इसी तरह आप कॉलम के लिए भी लिख लीजिए, पहले रेड आ रहा है, फिर आपका ब्लू आ रहा है, फिर येलो, फिर ग्रीन। पहले आपका क्या आ रहा है ग्रीन आ रहा है तो तीन, सात, फिर पाँच और ये दो। इसी तरह आप येलो वाला लिख लीजिए, येलो आ रहा है तो पहले सात, फिर दो, फिर ग्रीन आ रहा है तो तीन, फिर ये पाँच, फिर ऐसे ब्लू वाला आ रहा है तो ब्लू के लिए क्या हो जाएगा आपका पाँच, ग्रीन के लिए तीन, रेड के लिए दो और येलो के लिए सात। तो ये आपने रिजल्टेंट इनके लिख लिए रो एंड कॉलम के। तो ऐसे आपको पूरा बनाना था और इसको अब क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मैट्रिक्स आपकी तैयार है। अब इसके ऊपर क्वेश्चंस आपके कैसे पूछे जा सकते हैं, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस। अब इसमें आपको कंडीशन लगाई जा सकती है। कंडीशन कैसे लगाई जा सकती है कि आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि नंबर ऑफ ऐसे कितने आउटकम्स हैं जो इवन हैं, या फिर ऐसे कितने आउटकम्स हैं जो ऑड हैं, ऐसे कौन सा आउटकम ऐसा है जो पाँच से डिविजिबल है या सात से डिविजिबल है, या फिर कौन सा आउटकम, कितने आउटकम्स ऐसे हैं जिस जो प्राइम नंबर के हैं, या फिर जो इवन और ऑड वाले आउटकम्स हैं उसमें कुछ जोड़ा या घटा दिया जाए। तो जब आपके सामने ये तैयार हो गया ना तो अब क्वेश्चंस में उतना डर नहीं लगेगा ना, तो बस जो जो कहेगा वैसे वैसे करना है। जैसे पहला ये सवाल हिंदी में भी है इधर, जैसे पहला देखिए यहाँ पे ये सब कुछ वैसा ही आपका बना हुआ है। कह रहा है कि which of the following is correct in terms of resultant. कह रहा है कि रिजल्टेंट को ध्यान में रखते हुए बताइए कौन सा करेक्ट है, रिलेशनशिप आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। तो आपको ये अंदाज़ा होना चाहिए कि ये रो है वन टू थ्री फोर है ना, और ये कॉलम ऐसे हैं वन टू थ्री और ये क्या है फोर। तो कह रहा है कि रो वन का जो रिजल्टेंट है क्या टू से ज़्यादा है, तो रो वन का रिजल्टेंट ये है और रो टू का रिजल्टेंट ये है, ज़्यादा है नहीं, ये गलत है। चार का रिजल्टेंट क्या एक से ज़्यादा है, तो चार मतलब रो का रिजल्टेंट क्या एक से ज़्यादा है, तो एक देखिए हाँ ये आपका क्या है सही है। नेक्स्ट देखिए कह रहा है कि दो का रिजल्टेंट क्या चार से कम है, तो दो का रिजल्टेंट देख रहे हैं आप ये है और चार का रिजल्टेंट आप यहाँ पे देख रहे हैं, तो सिंपल सी बात है जो दो का रिजल्टेंट है वो आपका क्या है ज़्यादा है, तो ये भी सही नहीं है। क्या जो आपका तीन है थर्ड वाला रो, क्या उसका रिजल्टेंट रो में अगर आप देखेंगे इधर तो क्या उससे कम है, तो नहीं, तीन का जो रिजल्टेंट है देख रहे हैं सात हज़ार पाँच सौ बत्तीस है, तो ये तो ज़्यादा है, तो ये भी आपका गलत है। अब मैंने इसको चारों को क्यों ऐसा बताया है, इसलिए नहीं कि एग्जाम में क्या पूछा गया था पाँच वाला नन ऑफ these ऐसा कर रख सकते हैं, ऐसा चार पूछ करके फिर आपके सामने ऑप्शंस भी ऐसे रखे जा सकते हैं, कैसे कि ओनली ए, या फिर आपसे ऐसे कहा जा सकता है ओनली ए एंड सी, तो उसके लिए भी आपको तैयार रहना होगा कि ऑप्शंस दे दिया ऐसे जब भी कंपैरिजन होता है फिर कहता है कि कौन सा सही है, ज़रूरी नहीं एक ही सही है, फिर ऑप्शंस को देखना रहता है। अगर केवल ऐसा होता ई लिख करके नन ऑफ these लिख देता तब तो केवल एक ही सही होता, नहीं होता तो फिर आपको सब चेक करना पड़ता, चार लिखे रहते चारों चेक करते फिर ऑप्शन देखते कि कहाँ पे लिखा है ओनली बी, जहाँ पे ओनली बी होता उसको आप टिक करके आगे बढ़ जाते हैं। अगला सवाल कह रहे हैं कि what is the difference between the resultant of three and four. तो रो थ्री का रिजल्टेंट देखिए कितना है, तो रो थ्री का रिजल्टेंट है इतना, कितना सात हज़ार पाँच सौ बत्तीस, और रो चार का रिजल्टेंट कितना है सॉरी कॉलम चार का है तो पाँच हज़ार तीन सौ सत्ताईस, ये आपका रिजल्टेंट है। घटा लीजिए, क्या आ जाएगा, पाँच आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, फिर ये आ जाएगा दो और ये आ जाएगा दो, कितना आ जाएगा, बाईस सौ पाँच। तो कौन सा ऑप्शन सही है इसका, डी वाला जो ऑप्शन है वो इसका क्या है, करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, which of the resultant is divisible by five. कह रहा है कि कौन सा रिजल्टेंट पाँच से डिविजिबल है, तो पाँच से डिविजिबल कौन होगा, जिसके आखिरी में जीरो हो या तो पाँच हो। तो पाँच तो दिख रहा है कहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, और जीरो तो कहीं नहीं दिख रहा, तो यही दोनों हैं। तो क्या हो गया, ये हो गया रो वन और ये कौन सी कॉलम हो गया तीन, तो एक और तीन। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो भाई एक तो आ रहा है, दो, फिर कह रहा है चार, फिर कह रहा है आइदर वन और फोर, या तो वन या तो फोर, ऐसा नहीं है। तो इसमें जो ऑप्शन है तो ए वाला आपको मिल रहा है वन, तो उसको आप टिक करके आगे बढ़ जाइए क्योंकि वही आपका ऑप्शन में गिवन है। तो ऐसे आपके कई सारे क्वेश्चंस आपको मतलब बना करके पूछे जा सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बस ये जो कलर कोडिंग है अगर आपने सही से कर ली, जो कलर आपको कहा जा रहा है उसको आपने सही से बना लिया, डायरेक्शंस को पढ़ते हुए, जनरली डायरेक्शन को देख करके बच्चे डरते हैं और कुछ नहीं होता, बहुत सारा डायरेक्शन लिखा रहता है कैसे सॉल्व होगा उसको देख करके डरते हैं, बस वो डरे नहीं आप, आप आसानी से इसे सॉल्व कर लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आए, क्योंकि आप अगर आगे IBPS PO की तैयारी करो तो वहाँ पर भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, बल्कि जो IBPS PO में मैट्रिक्स का क्वेश्चन पूछा जाता है उसका लेवल इससे काफ़ी ज़्यादा हाई होता है। वहाँ पे जो रिजल्टेंट होता है, जैसे पहले क्वेश्चंस पूछे गए थे, रिजल्टेंट दे देता है, फिर उसके बाद कंडीशन रहती है कि रिजल्टेंट इसके इसके बीच में है तो ऐसा होगा, कौन सा अलग कलर का बल्ब जलेगा, या फिर इसकी फ्रिक्वेंसी इतनी होगी तो ये कलर का बल्ब जलेगा, ऐसे भी क्वेश्चंस रहते हैं, वो भी मैं आपको करवा दूंगा। बाकी एक और सवाल था इसका जो हेक्सागन वाला था, वो भी मैं आपके सामने कल या परसों में लेके आऊँगा, वो भी बता दूंगा कैसा हेक्सागन था, उस पर ऐसे ट्रायंगल्स बने हुए थे, तो वो वाला सवाल कैसे था, उसमें कुछ आपको इनपुट आउटपुट टाइप का दिख रहा था, तो वो भी मैं आपको करवा दूंगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसका जो पीडीएफ है वो हमारे study smart की ऐप पे आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर रखे हैं तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बाय।